Good morning. B.COM second year की CORPORATE ACCOUNTING की आज क्लास नंबर 24 हम स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट यूनिट के तीन चैप्टर्स हमने कंप्लीट किए हैं। आज हम अपनी फर्स्ट यूनिट का ही फोर्थ चैप्टर स्टार्ट करेंगे। चैप्टर हमारा VALUATION OF SHARES, अंशों का मूल्यांकन। लास्ट चैप्टर हमने पढ़ा था वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, वहाँ हमने गुडविल का वैल्यूएशन किया था, ख्याति का मूल्य निकालना सीखा था। अब हम अंशों का वैल्यूएशन करेंगे, शेयर्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे कि शेयर्स कितने का है या शेयर्स की प्राइस कितनी है। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि वैल्यूएशन ऑफ शेयर, इसकी नीड क्या है, क्या ज़रूरत है वैल्यूएशन करने की। तो देखिए, बहुत सारे नीड्स होते हैं या बहुत सारे उद्देश्य हो सकते हैं अंशों का मूल्यांकन करने के लिए। बेसिकली अगर हम खुद के व्यू से देखें तो हम किसी कंपनी का अगर शेयर्स परचेज़ करना चाहते हैं तो हम भी तो चाहेंगे कि उस कंपनी की एक्चुअल वैल्यू क्या है शेयर की, वो हमें पता हो, ताकि मान लीजिए किसी कंपनी का वैल्यूएशन हुआ है शेयर्स का फिफ्टी रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से, शेयर का वैल्यू उसके अंकित मूल्य से अलग हो सकता है। मान लीजिए दस वाला शेयर है, पचास पर उसका वैल्यूएशन हुआ है। अब मार्केट में अगर वो शेयर तीस रुपये में मिल रहा है तो मैं क्यों नहीं खरीदूँ, अगर वो मार्केट में शेयर चालीस पर मिल रहा है तो मैं क्यों नहीं खरीदूँ। और अगर कंपनी का रिटर्न अच्छा है, उसकी गुडविल अच्छी है, तो वो पचास की वैल्यू वाला शेयर मैं साठ या सत्तर पर भी परचेज़ कर सकती हूँ। तो वैल्यूएशन कम से कम मुझे इतना तो पता हो कि मेरे रिस्क इन्वॉल्व कितनी है इस शेयर के अंदर, क्योंकि वैल्यू तो मुझे पता है पचास की है। अब अगर मैं साठ रुपये दे के इस शेयर को ख़रीद रही हूँ तो रुपीज़ टेन पर शेयर के हिसाब से रिस्क परचेज़ कर रही हूँ, तो मुझे रिस्क का पता होना चाहिए। तो जब भी किसी कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्ट किया जाता है तो वहाँ वैल्यूएशन ज़रूरी होता है, हमें वैल्यू ऑफ शेयर पता होना ज़रूरी होता है। ये तो हमारे पर्पज़ से रहा। सेकंड, अगर किसी कंपनी का किसी और, मतलब किसी एक कंपनी का किसी दूसरी कंपनी के अंदर एब्जॉर्प्शन हो रहा है या फिर वो दोनों मर्ज हो रही है, इस तरीके का कुछ हो रहा है, यानी दो कंपनी मिलके एक कंपनी बना रही है, तो ऐसे केस में क्या होगा कि परचेज़ करने वाली कंपनी, मान लो दो कंपनी है, ए लिमिटेड और B limited, A limited B limited को परचेज़ कर रही है, तो ए लिमिटेड को पता तो हो कि बी लिमिटेड के शेयर्स के लिए मुझे पेमेंट कितना करना है, वो कितना देगी, तो जितना उसका वर्थ होगा, जितनी उसकी वैल्यू होगी, तो वहाँ पर भी वैल्यूएशन की ज़रूरत पड़ती है। अंशों के मूल्य का पता होना ज़रूरी है ताकि अंशधारियों को उचित भुगतान किया जा सके, उनको फेयर पेमेंट अगर करना है तो फेयर वैल्यू भी तो हमें शेयर की पता होनी चाहिए। तो ऐसे और भी बहुत सारे उद्देश्य होते हैं या बहुत सारी ऐसी कंडीशंस होती है जब कंपनी के शेयर्स की प्राइस पता होना ज़रूरी है, वैल्यू पता होना ज़रूरी है। मार्केट प्राइस डिफरेंट होती है, वैल्यूएशन जो होता है वो कंपनी के बैलेंस शीट या कंपनी के अकाउंट जो होते हैं ना उनके बेसिस पे किया जाता है, वो वैल्यूएशन होता है। और मार्केट वैल्यू वो अलग चलती है। तो मार्केट वैल्यू हम फाइंड आउट नहीं कर रहे, हम कंपनी के शेयर्स की वैल्यूएशन करेंगे कंपनी के ही अकाउंट्स के बेसिस पर। तो वैल्यूएशन हम पढ़ेंगे। बेसिकली हमारे पास दो मेथड रहेंगे वैल्यूएशन करने के लिए। तो आज हम फर्स्ट मेथड डिस्कस करेंगे। फर्स्ट मेथड जो है हमारा वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स के लिए, उसका नाम है शुद्ध संपत्ति मूल्यांकन विधि।
नेट एसेट्स वैल्यूएशन मेथड, इसको हम नेट एसेट्स मेथड भी कहते हैं, इसको इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड भी कहा जाता है, इसको नेट एसेट्स बैकिंग मेथड भी कहा जाता है। तो बहुत सारे नाम हैं डिफरेंट डिफरेंट, एक ही मेथड हमारा है। मेनली हम इसको नेट एसेट मेथड या फिर इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड से ही डिस्कस करेंगे इसी नाम से आगे। तो नेट एसेट मेथड मतलब इसमें कंपनी के शेयर्स का वैल्यूएशन करने के लिए कंपनी की नेट एसेट्स को बेस बनाया जाएगा, कंपनी की शुद्ध संपत्तियों को आधार बनाया जाएगा। देन हमारे पास एक इन्फॉर्मेशन होना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर, और वो क्या है, नेट एसेट्स की, क्योंकि आप जिसे बेस बना रहे हो वो चीज़ तो आपके पास होनी चाहिए। जैसे हमने गुडविल वाले चैप्टर में पढ़ा था ना, अगर आप एफएमपी को बेस बना रहे हो या सुपर प्रॉफिट को बेस बना रहे हो गुडविल फाइंड आउट करने के लिए, तो सबसे पहले आपके पास एफएमपी और सुपर प्रॉफिट व्हाटएवर वो होना तो ज़रूरी है। वैसे ही अगर आप नेट एसेट्स शुद्ध संपत्तियों के आधार पर अंशों का मूल्यांकन कर रहे हो कि कंपनी की नेट एसेट्स कितनी है उसके बेस पर वैल्यूएशन अगर आप कर रहे हैं तो आपके पास नेट एसेट्स की वैल्यू होना तो बहुत ज़रूरी है। तो अब हमें सबसे पहले जो चीज़ सीखनी है वो सीखनी है कि नेट एसेट्स कैसे फाइंड आउट करेंगे। क्या फाइंड आउट करना हम सीखेंगे, नेट एसेट्स। तो बहुत सिंपल, पिछले चैप्टर में हमने जो कैपिटल एम्प्लॉयड पढ़ी थी ना, वही है नेट एसेट्स। मतलब टोटल एसेट्स, कंपनी की total assets minus outsiders liabilities, difference is our net assets. समझ में आ रही है चीज़? जो कैपिटल एम्प्लॉयड पढ़ी थी ना, एज इट इज डिफरेंस यहाँ रहेगा। वहाँ टोटल एसेट्स में हम लेते थे एक्सक्लूडिंग फिक्टीशियस एसेट्स, यानी कि कृत्रिम या नाममात्र की संपत्तियाँ जो वर्थलेस होती है, एंड गुडविल। यही करते थे हम पिछले चैप्टर में। हमने क्या पढ़ा है कैपिटल एम्प्लॉयड के टाइम पे, total assets but excluding goodwill और फिक्टीशियस एसेट्स। देन यहाँ सिर्फ एक्सक्लूडिंग फिक्टीशियस एसेट्स रहेगा, गुडविल को आपको लेना है क्योंकि गुडविल भी तो आपके बिजनेस की एसेट है ना। अब हम VALUATION OF SHARE कर रहे हैं, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल नहीं कर रहे। दैट मीन्स हमारा गुडविल जो दे रखा है बुक के अंदर वो सही है, तो गुडविल को भी लिया जाएगा, including goodwill and all assets. अगर रिवैल्यूएशन कर रखा है तो नई वैल्यू पर, अदरवाइज पुरानी वैल्यू पर ही ले लो, कोई दिक्कत नहीं। तो total assets, all assets of company excluding fictitious assets, सिर्फ और सिर्फ फिक्टीशियस एसेट्स को, कृत्रिम संपत्तियों को जो कि वर्थलेस होती है, मूल्यहीन होती है, उनको नहीं लिया जाएगा। अदरवाइज कंपनी की सारी एसेट्स बुक वैल्यू पर या तो, या फिर अगर रिवैल्यूएशन किया है तो नई प्राइस पर। तो आपको टोटल एसेट्स लेनी माइनस आउटसाइडर लाइबिलिटीज़, तो आउटसाइडर लाइबिलिटीज़ का तो वही सिंपल सा कंसेप्ट है, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म सारी लाइबिलिटीज़ जो कि थर्ड पार्टी के लिए पेबल है, तो आउटसाइडर लाइबिलिटीज़ माइनस करेंगे, हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो आएगा नेट एसेट्स। तो सबसे पहली चीज़ नेट एसेट्स मेथड के अंदर फाइंड आउट हमें करना सीखना है नेट एसेट्स। तो वो नेट एसेट्स बहुत सिंपल, क्योंकि हमने कैपिटल एम्प्लॉयड फाइंड आउट करना सीख रखा है तो नेट एसेट्स फाइंड आउट करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस ध्यान रखना कि यहाँ पर गुडविल को भी लिया जाता है। अब जो एसेट्स हम यहाँ लेते हैं ना वो फेयर वैल्यू पर लेनी होती है, उचित मूल्य पर लेनी होती है। अब क्या होता है कि एस अंशों के मूल्यांकन यानी कि VALUATION OF SHARES वाले चैप्टर में कभी-कभी आपको वैल्यूएशन ऑफ गुडविल को भी मिक्स करके दे देंगे। कैसे? तो आपको पहले तो गुडविल के लिए इन्फॉर्मेशन दे देंगे कि गुडविल का वैल्यूएशन इस मेथड से करना है और फिर आपको शेयर्स की वैल्यू पूछ लेंगे। तो ऐसे केस में हमें पहले गुडविल फाइंड आउट करनी है, उस गुडविल की वैल्यू को हम अपनी नेट एसेट्स की कैलकुलेशन में लिखेंगे। अगर गुडविल का वैल्यूएशन हो रहा है वापस से तो पहले आपको गुडविल का वैल्यूएशन करना है, एसेट की वैल्यू आएगी, गुडविल की वैल्यू आएगी, उस वैल्यू को हमारी नेट एसेट्स में शामिल करते हुए फिर हम नेट एसेट्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, क्योंकि हमें सभी संपत्तियों को नए मूल्य पर या उचित मूल्य पर लेना होता है। तो नेट एसेट्स तो हमने सीख ली। अब हम देखते हैं कि वैल्यूएशन शेयर्स का कैसे होता है, वैल्यू ऑफ शेयर आप कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो किसी भी कंपनी में जैसे कि दो तरीके की शेयर कैपिटल होती है ना, इक्विटी शेयर कैपिटल भी हो सकती है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी हो सकती है। तो अब इन दोनों शेयर कैपिटल की वजह से बहुत सारी कंडीशंस हो सकती है और हर एक कंडीशन में क्या फॉर्मूला रहेगा वैल्यू पर शेयर का, वो अब हम देखते हैं। तो सबसे पहली कंडीशन, जब कंपनी में केवल इक्विटी अंश पूंजी हो, just equity share capital, then जो भी आपकी नेट एसेट्स हैं, जो भी आपकी एसेट्स हैं, उन पर अधिकार किसका, इक्विटी शेयर होल्डर्स का। क्योंकि देखो नेट एसेट्स में क्या किया हमने, टोटल एसेट्स में से आउटसाइडर्स लाइबिलिटी तो हटा दी, तो जो बच रहा है वो किसके लिए, आपके शेयर होल्डर्स के लिए, और शेयर होल्डर के नाम पे आपके पास सिर्फ इक्विटी शेयर होल्डर्स है, तो कोई दिक्कत नहीं। Value per share net assets divided by number of equity shares. Simple सा कंसेप्ट है ना। आपकी पाँच लाख रुपए की नेट एसेट्स आ रही है, आपकी कंपनी में दस हज़ार इक्विटी शेयर्स हैं, तो आप क्या कह देंगे, rupees fifty per share is our value of share. Simple, जितने शेयर्स है उसे डिवाइड कर दो तो एक शेयर पर वैल्यू आ जाएगी। क्यों? क्योंकि आपके पाँच लाख की एसेट्स अवेलेबल है टोटल टेन थाउजेंड इक्विटी शेयर्स पर, तो एक शेयर पर अवेलेबल नेट एसेट कितनी हुई वो ही हो जाएगी आपकी value of one equity share. Then value per share is equals to net assets upon number of equity share. बहुत सिंपल सा फॉर्मूला, जब हमारी कंपनी में कैपिटल सिर्फ इक्विटी शेयर्स के रूप में हो, मतलब प्रेफरेंस शेयर कैपिटल नहीं हो, जस्ट इक्विटी शेयर कैपिटल हो, then value per share is equals to Net assets upon number of equity shares. Then second method आता है, इक्विटी शेयर कैपिटल है प्लस प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। दोनों तरीके की शेयर कैपिटल्स हमारे पास है। देखिए प्रेफरेंस शेयर क्या होता है, मैंने आपको बताया हुआ है। प्रेफरेंस शेयर के होल्डर्स को दो प्रेफरेंस मिलते हैं, दो चीज़ों में प्रेफरेंस मिलता है, किस किस में, डिविडेंड में और रीपेमेंट ऑफ कैपिटल में। तो अब यहाँ कंडीशंस क्या आती है कि कंपनी में इक्विटी शेयर कैपिटल भी है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी है, सेकंड कंडीशन हम पढ़ रहे हैं, और प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को दोनों ही चीज़ों के लिए प्रेफरेंस मिला हुआ है, यानी कि उनको कैपिटल के रीपेमेंट का भी प्रेफरेंस है, उनको डिविडेंड के पेमेंट का भी प्रेफरेंस है। तो ऐसे केस में क्या होगा, तो हमें वैल्यू पर इक्विटी शेयर और वैल्यू पर प्रेफरेंस शेयर अलग अलग फाइंड आउट करनी। कैसे? वैल्यू पर इक्विटी शेयर, अब देखो पहले क्या हो रहा था, आपकी जो टोटल नेट एसेट्स थी वो सिर्फ और सिर्फ इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए अवेलेबल थी, इसलिए हमने क्या कर दिया, डायरेक्टली डिवाइड कर दिया नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से। पर अब ये जो आपकी नेट एसेट्स है वो तो इक्विटी और प्रेफरेंस शेयर दोनों के होल्डर्स के लिए अवेलेबल है, तो अब हमें नेट एसेट्स में से प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का पोर्शन हटाना है। देखिए प्रेफरेंस शेयर होल्डर का क्यों हटाया, इक्विटी का हटा के प्रेफरेंस की वैल्यू क्यों नहीं फाइंड आउट कर रहे, तो इसके पीछे का कंसेप्ट भी समझ लो कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को होने वाला पेमेंट फिक्स्ड है, डिविडेंड कितना जाएगा फिक्स्ड है, और उनकी कैपिटल का रिपेमेंट भी उतना ही होगा जितनी उनकी कैपिटल है, बट उनको पेमेंट करने के बाद जो कुछ बचता है सब कुछ किसका, इक्विटी शेयर होल्डर्स का। दैट्स वाई नेट एसेट्स में से प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का पोर्शन हटा दो। क्या क्या चीज़ें मिलनी है उनको, preference share dividend minus preference share capital, दोनों चीज़ें हटा दो, फिर जो बचेगी वो क्या होगी, net assets available to equity share holders, and then उसको डिवाइड कर दो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स। समझ में आ रही है चीज़ें? पहले हमने पढ़ा सिर्फ इक्विटी शेयर, तो net assets upon number of equity share कर दिया, एक शेयर की वैल्यू आ गई। अब यहाँ पे इक्विटी प्रेफरेंस दोनों है, तो अब हमें इक्विटी की चाहिए तो प्रेफरेंस वाला हिस्सा भी हटाओ नेट एसेट से, हटा दिया हमने, प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड भी हटा दिया, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी हटा दिया, क्योंकि दोनों का ही प्रेफरेंस मिला हुआ है, दोनों के संबंध में ही पूर्वाधिकार है, और बचा वो net assets equity share holder का, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से डिवाइड कर दो। ये तो इक्विटी शेयर की हुई। देन आते हैं वैल्यू पर प्रेफरेंस शेयर। अधिमान अंशों को क्या, तो अधिमान अंशधारियों को क्या मिलेगा, नेट एसेट्स में से उनको क्या मिलेगा, तो उनको एक तो प्रेफरेंशियल डिविडेंड मिलेगा और सेकंड प्रेफरेंशियल कैपिटल, क्योंकि दोनों का ही इनको प्रेफरेंस मिला हुआ है, और डिवाइड कर दो नंबर ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स।
समझ में आ रही है चीज़? क्या किया हमने? प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू निकाली, इक्विटी शेयर्स की वैल्यू निकाली। तो हमने देखना है कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को प्रेफरेंस किसका किसका मिला हुआ है। हमें बोल रहे हैं अगर दोनों का मिला हुआ है तो फिर ये दोनों चीज़ें उन्हें मिलेगी और total number of preference share से डिवाइड कर दो तो एक प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू आ जाएगी। इक्विटी शेयर होल्डर्स में प्रेफरेंस वाला पोर्शन हटाओ नेट एसेट्स में से, जो बची वो net assets available to equity share holders, उसमें डिवाइड कर दो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से, तो हमारे पास वैल्यू पर इक्विटी शेयर आ जाएगी। तो ये हमारी थी कंडीशन नंबर टू, जब कंपनी में समता और पूर्वाधिकार अंश दोनों हो और पूर्वाधिकार अंशधारियों को लाभांश एवं पूंजी दोनों के संबंध में पूर्वाधिकार होते हैं, मतलब दोनों का ही प्रेफरेंस मिला हुआ है, किसका किसका, कैपिटल का भी और डिविडेंड का भी। अब नेक्स्ट थर्ड कंडीशन हमारी आती है जब कंपनी में पूर्वाधिकार अंश और इक्विटी अंश दोनों तो है, लेकिन जब पूर्वाधिकार अंशधारियों को केवल और केवल कैपिटल का प्रेफरेंस मिला हुआ है, क्या है, दोनों है, प्रेफरेंस किसका मिला हुआ है, कैपिटल प्लस डिविडेंड में से कैपिटल का मिला है, डिविडेंड का नहीं मिला है। तो अब ऐसे केस में क्या होगा, तो ऐसे केस में वैल्यू पर प्रेफरेंस शेयर, प्रेफरेंस शेयर वालों को क्या मिलना है, just preference share capital, then divide कर दो नंबर ऑफ प्रेफरेंस शेयर से। सिंपल है ना, उनको जो मिलना है वही मिलेगा, बस खत्म बात। Preference share capital upon number of preference share. बाकी जो कुछ भी है वो इक्विटी और प्रेफरेंस दोनों का है। डिविडेंड के मामले में अब हम बात करते हैं इक्विटी शेयर्स की, तो प्रेफरेंस शेयर वालों को तो सिर्फ कैपिटल का प्रेफरेंस, जो बचा वो सब कुछ इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए। Then net assets minus preference share capital divided by number of equity shares. समझ में आ रही है चीज़? क्या किया हमने, वैल्यू पर प्रेफरेंस शेयर निकालने के लिए उनको जो मिलना था प्रेफरेंस शेयर कैपिटल उसको डिवाइड कर दिया नंबर ऑफ प्रेफरेंस शेयर से, और इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए जो भी अब एसेट्स बच रही है they are available to equity share holders, तो डिवाइड कर दिया हमने नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से net assets minus preference share capital करके। समझ में आई चीज़? ये तो हमारा थर्ड पॉइंट था, जब इक्विटी कैपिटल प्रेफरेंशियल कैपिटल दोनों है, कैपिटल का प्रेफरेंस मिला हुआ है, डिविडेंड का प्रेफरेंस नहीं मिला हुआ है। अब हम आते हैं हमारे फोर्थ मेथड पे। फोर्थ कंडीशन हमारी बोल रही है कि जब दोनों प्रकार के अंश है और दोनों प्रकार के अंशों को समापन पर समान माना जाएगा, ना तो कोई कैपिटल का प्रेफरेंस ना तो कोई डिविडेंड का प्रेफरेंस, कुछ नहीं। तो अब ऐसे केस में वैल्यू पर शेयर क्या होगी? तो देखो कि प्रेफरेंस शेयर को प्रेफरेंस मिला हुआ होता है, इसलिए हम उनकी वैल्यूएशन अलग तरीके से करें। अब जब प्रेफरेंस ही नहीं मिला हुआ है तो क्या तो प्रेफरेंस और क्या तो इक्विटी शेयर, सारे क्या हो गए, एक से हो गए। तो फिर वैल्यू अलग अलग निकालने की ज़रूरत कहाँ है? वैल्यू पर शेयर इक्विटी एंड प्रेफरेंस दोनों के लिए। तो क्या हो जाएगी, net assets divided by total number of shares. Total number of shares means equity plus preference. समझ में आई चीज? क्योंकि हमें बोल रहे हैं ना, इनको ना तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को कैपिटल का ही प्रेफरेंस है और ना ही तो डिविडेंड का प्रेफरेंस है। तो जब प्रेफरेंस ही नहीं है तो कहाँ के प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, नाम के ही है वो तो सिर्फ, बाकी वैल्यूएशन के पर्पज है, तो दोनों बिल्कुल सेम हो गए। तो जब दोनों सेम हो गए हैं तो अलग अलग ना तो फॉर्मूला है ना तो अलग अलग कोई मेथड है। सिंपल सा फॉर्मूला लगाओ, टोटल नेट एसेट सभी के लिए अवेलेबल है इक्वली, बराबर रूप से डिवाइड कर दो टोटल नंबर ऑफ शेयर से। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स में इक्विटी और प्रेफरेंस दोनों से डिवाइड कर दिया, वैल्यू पर शेयर आ जाएगी। यही तो वैल्यू इक्विटी शेयर्स की भी है और यही वैल्यू हमारे प्रेफरेंस शेयर्स की भी है। तो ये हमारी कंडीशन नंबर फोर थी। कंडीशन नंबर फाइव हमारी आती है कि जब इक्विटी और प्रेफरेंस शेयर्स दोनों हैं हमारी कैपिटल के अंदर, इक्विटी शेयर कैपिटल भी है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी है, लेकिन यहाँ पर इनको कैपिटल का प्रेफरेंस नहीं पर डिविडेंड का प्रेफरेंस है। क्या हुआ, कैपिटल का कोई प्रेफरेंस नहीं है लेकिन डिविडेंड का प्रेफरेंस है। तो ऐसे केस में सबसे पहले तो हम निकालेंगे वैल्यू पर इक्विटी शेयर्स, वैल्यू पर इक्विटी शेयर। तो यहाँ एक चीज़ अब समझने की कोशिश करना, क्या हो रहा है, इनको डिविडेंड का प्रेफरेंस मिला हुआ है, मतलब नेट एसेट्स जो आपकी है उसमें से डिविडेंड को तो हटा दिया जाएगा, फिर जो बच रहा है उसमें क्या-क्या शामिल है, तो उसमें इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर दोनों की कैपिटल्स तो इंक्लूडेड है ना, प्रेफरेंस शेयर होल्डर का भी कैपिटल तो उसमें इंक्लूड है ना। हाँ, प्रेफरेंस नहीं है, उनको पहले नहीं मिलेगा, ये सब कुछ हम मान रहे हैं, लेकिन मिलेगा तो सही, जितना इक्विटी शेयर होल्डर्स को मिलेगा उतना प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को मिलेगा, सेम तो मिलेगा। दैट मीन्स नेट एसेट्स में से प्रेफरेंशियल डिविडेंड हटा दिया, उसके बाद भी जो बच रहा है वो इक्विटी शेयर होल्डर्स का भी है और प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का भी है। सिंपल सा कंसेप्ट है, आपने सिर्फ डिविडेंड माइनस किया है, कैपिटल थोड़े ना माइनस की है। तो कैपिटल तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को ही मिलेगी ना, उनसे रिलेटेड उतना तो मिलेगा जितना इक्विटीज़ को मिल रहा है उसी रेशियो में प्रेफरेंस को भी मिलेगा। तो ऐसे केस में जब हम वैल्यू पर इक्विटी शेयर निकालते हैं ना, तो नेट एसेट्स हम यहाँ लिखते हैं माइनस कर देंगे प्रेफरेंशियल डिविडेंड, क्योंकि प्रेफरेंशियल डिविडेंड तो सीधी सी बात है कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को ही मिलना है, उन्हीं का राइट है उसके ऊपर। लेकिन इस नेट एसेट्स में जो बचता है उस पर तो इक्विटी और प्रेफरेंस दोनों का इक्वल राइट होगा, क्योंकि दोनों को समापन पर समान माना जाएगा, कैपिटल के रीपेमेंट में किसी का कोई प्रेफरेंस नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये डिवाइड होगा टोटल नंबर ऑफ शेयर्स से।
समझना इस चीज़ को, जब डिविडेंड का ही प्रेफरेंस मिला हुआ है तो फिर जो आपकी नेट एसेट्स में वैल्यू बचती है वो इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए भी अवेलेबल है, वो प्रेफरेंस के लिए भी अवेलेबल है। इसकी लैंग्वेज कैसे रहती है कि जब पूर्वाधिकार अंश अंश को और इक्विटी अंशों को समापन पर समान माना जाए, लेकिन लाभांश का पूर्वाधिकार है, डिविडेंड का प्रेफरेंस है, तो ऐसे केस में ये होगा हमारा वैल्यू पर इक्विटी शेयर का formula. Then next value per preference share. देखो प्रेफरेंस शेयर को प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड तो मिलना ही मिलना है उन शेयर होल्डर्स को, डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ प्रेफरेंस शेयर से। ये तो है ही है, उनका ही है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का ही है डिविडेंड तो। लेकिन यहाँ जब हमने टोटल नंबर ऑफ शेयर्स किया है, मतलब ये वैल्यू भी किसकी है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स की भी है, तो यहाँ ऐड होगा प्लस वैल्यू पर इक्विटी शेयर, क्योंकि प्रेफरेंस शेयर्स का वैल्यूएशन इक्विटी शेयर से तो ज़्यादा वैल्यू पर होगा, होगा ना, क्योंकि इक्विटी शेयर को तो कहीं कोई प्रेफरेंस है नहीं, लेकिन प्रेफरेंस शेयर्स को डिविडेंड का प्रेफरेंस तो है, तो वो डिविडेंड वाले अमाउंट पर शेयर हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, तो हमारे पास आ जाएगी वैल्यू पर प्रेफरेंस शेयर। तो ये जो फिफ्थ वाला हमारा मेथड है, इसको थोड़ा ध्यान से समझना क्या हो रहा है। कैपिटल का कोई आपको प्रेफरेंस नहीं है, लेकिन डिविडेंड का प्रेफरेंस तो आपको मिला हुआ है। तो ऐसे केस में इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए जो profits sorry net assets available होती है ना, उसमें प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का भी अधिकार है, क्योंकि समापन पर जब कंपनी वाइंड अप होगी तब दोनों को एक जैसा माना जा रहा है। तो ऐसे केस में जो भी एसेट्स है उन पर दोनों शेयर होल्डर्स का राइट, दैट्स वाई हमने number of total number of share से डिवाइड किया। Total number of shares means equity plus preference, total number of share जहाँ पे लिख रही हूँ उसका मतलब है equity plus preference. Then value per preference share find out करनी, तो ये तो इनका राइट है ही है, इनको प्रेफरेंस मिला हुआ तो वो तो है, उसके अलावा ये वैल्यू भी तो है प्रेफरेंस शेयर्स की, इसलिए हमने वैल्यू पर इक्विटी शेयर को भी क्या कर दिया, ऐड कर दिया। तो ये था हमारा valuation as per net assets method. जो हमारा फर्स्ट मेथड है ना, उसमें हमने नेट एसेट्स निकालना सीखा और पांच कंडीशंस यहाँ पर हो सकती है, उन सबको हमने डिस्कस किया। इसके बाद सेकंड मेथड हम पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे इस फर्स्ट मेथड के अंदर कुछ चेंजेस हो सकते हैं या कुछ और कंडीशंस हो सकती है, उसमें आप वैल्यूएशन कैसे करेंगे उनको हम नेक्स्ट क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। अभी तक आप इन पांचों मेथड्स को वापस से देखिए, समझने की कोशिश कीजिए। देखिए क्विक रिवीजन मैं आपको करवाती हूँ। फर्स्ट मेथड हमने पढ़ा नेट एसेट्स निकालना सिंपल। फर्स्ट मेथड हमारा नेट एसेट्स मेथड चल रहा है, नेट एसेट्स आप निकाल सकते हो। उसमें कंडीशन नंबर वन थी जब कंपनी में केवल और केवल इक्विटी शेयर्स अवेलेबल हो, then no problem, net assets upon number of equity share is our value per share, simple. Second, इक्विटी प्लस प्रेफरेंस दोनों हो और प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दोनों ही चीज़ों पर प्रेफरेंस मिला हुआ, दोनों मतलब कैपिटल का भी प्रेफरेंस डिविडेंड का भी प्रेफरेंस, तो ऐसी कंडीशन में हम निकालते हैं net assets available to equity share holder. कैसे निकालते हैं? तो नेट एसेट्स में से preference share capital, preference share dividend दोनों को लेस कर दो, बचा वो किसका? इक्विटी शेयर्स का। देन नेट एसेट्स अपॉन मतलब net assets minus preference share capital minus dividend divided by number of equity share, ये हमारी वैल्यू पर इक्विटी शेयर आती थी। उसके बाद प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू अगर निकालनी है तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को क्या मिलने वाला है? Capital plus dividend divided by number of preference share. Third condition हमने पढ़ी कि जब प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, equity share capital, but preference share holders को कैपिटल का प्रेफरेंस मिला हुआ है, डिविडेंड का नहीं, तो ऐसे केस में सिर्फ कैपिटल माइनस होती थी, मतलब इक्विटी शेयर्स के लिए वैल्यू क्या हो जाती थी? Net assets minus preference share capital upon number of equity share. और प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को क्या मिल रहा है? Just capital, then preference share capital upon preference share, number of preference shares. Fourth condition थी जब दोनों को बिल्कुल ही समान मान लिया, कहीं कोई दिक्कत नहीं, ना तो प्रेफरेंस है डिविडेंड का, ना तो प्रेफरेंस है आपकी कैपिटल का, तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। Total net assets upon total number of share, simple सा फॉर्मूला। एंड फिफ्थ जो ये हमारी कंडीशन है, इसमें कैपिटल का प्रेफरेंस नहीं, जस्ट डिविडेंड का है, देन डिविडेंड माइनस करो, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स है, ये इक्विटी की भी वैल्यू है, प्रेफरेंस की भी वैल्यू, बट प्रेफरेंस की वैल्यू में हमें पर शेयर डिविडेंड और ऐड करना होता है, देन ये हमारा फॉर्मूला वैल्यू पर प्रेफरेंस शेयर्स का। तो इन पांचों मेथड्स को, इन पांचों फॉर्मूलाज को वापस पढ़िए, समझिए। इसके बाद इस मेथड में जो टॉपिक्स बच रहे हैं नेट एसेट्स मेथड में, उनको भी हम आगे कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास में, और साथ के साथ हमारा जो सेकंड मेथड है VALUATION OF SHARES का, उसको भी हम देखेंगे। ओके, थैंक यू।